हेलो स्टुडेंस, रिफ्रिजर्यसन एड एर कंडीशनिंग में हम आज आप लोगों को वेपर अभ्यारपशन रिफ्रिजर्यसन सिश्टम में जो नेक्स टापिक है वह आपका घरेलू texturelax रिफ्रिजर्यसन सिश्टम जिसको हम domestic प्रेश्टे के एक्टोलेक्स रफ्रेजर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर करने के लिए यूज करते हैं और जो आपका हाइटोजन होता है वह वार्ट जो इन्स आप होता है यह भी हमारे लिए हाइटोजन का यूज करने का प्लस पॉइंट है। और तीसरा आपका वाटर है वाटर और सॉल्बेंट कि यूज़ करते हैं जो लिक्विड अमोनिया के साथ मिलकर वीक अमोनिया स्लूशन को स्टॉंग अमोनिया स्लूशन में कर्णवर्ड करता है तो हम इसके वर्टिंग फंसल को एब्जॉर्बर से स्टाल करते हैं एब्जॉर्बर के अंदर जो अमोनिया का स्लूशन होता है उ और water mix होने क्वाजा से उस solution को हम strong ammonia solution चीज़र के अंदर आता है और जब strong ammonia solution heat exchanger के अदर आता है तो और उसके temperature को heat exchanger large कर देता है राइव हुआ स्टांम अमोनिया सलूसन यहां से आगे जरेटर के अंदर जाता है सैन पील संते है कि यह सेंड़र के सुप से अंदर आ जाता है ईसका कंप्रेश्बा थाrocket उसकी हीड हीड को हीड ळेले रही हीड यहां से आने वाले इस्काम इन्पुर्णा इंदाता емонिस्ullen कि यहां की बात करते हैं यहां के जो आपका स्टॉंग आमोनिया का यहां से आगे वड़ता है उसके बाद रिटिफायर में जाता है रिटिफायर या इसके का फिल्टर भी उसकाते हैं, रिटिफायर का परपुश्यरी बीतना होता है यकर यहा से वेपर आमोनियाre के साथ वाटर के कॉंटेंट आगे बढ़ गए हैं to उसको यहा से अलग कर देड़ेकं आगे सिर्फ ü applies हे पर यह भी बढ़ने देता गों अलकर देता है वाटर की लुगनेंट नहीं उसका रीजन यहीं है कि आगे बढ़ जाएंगे तो कंडेंस पहुचने के बाद वह ग्यांदेंस होने यहां से है सिर्फ और अमोनिया जाएगा, मतलब अमोनिया का वेपर फार्म जाएगा, तो जब अमोनिया का वेपर फार्म कंडेंसर के अंदर जाता है, तो कंडेंसर के अंदर उसको हम ठंडा करते हैं, ठंडा करने के बाद यह जो वेपर अमोनिया है, यह लिक्विड अमोनिया में कनवर्ट होता ह आले यहां पर इसकर करेंगार हो दोंब एंटर करते हैं वहांड से फिर लिफ्यर को करता है और है एक वहां पर इवावरेशन रेट को इंक्रीज कर देता मतलब जो पूलिंग इफेक्ट के रेट को इंक्रीज करने के लिए यूज़ किया जाता है तो जब यह लिक्विड अमोनिया यहां के हीट को एज़ॉजाल करेगा तो वह बेपर में करनवर्ट होगा और उसके साथ और हैदोजन का सो आका और फिर से जावर के इनदर आता है जब जावर तो इस लोसन में से लोगले और हमानों के फिर से यहां से जिए के इनदर आएगा या को साथ कर लेगा वहak्वे piece-3 तो सब्सक्राइब üstराइब बर सब्सक्राइब होजाएगा और अजोफ में यहां पर इस रेफ्रिजरेटर का यूज यहां पर जो हम यूज कर रहे हैं इसमें हम करते क्या है कि यहां अब पंप को हम इसमें रिमूब करते हैं पंप को यहां पर सब्सकारण जहां पर जहां पर ना जन्रेट हो जैसे आफिस वेदा हैं और जैसे जगहों वहत कम होती है स्योपी की वैलू कम होने के जासे इसको फैक्टिडिय और इंडस्टिय यूज नहीं करते हैं अब इसके बाद इससे पिछले टर्म पे हमने आप लोगों को सी यूपी करने का फर्मुला बताया था सी यूपी का डेरिवेशन कराया था तो उस यूपी पे बेस्ट एक आदम नुमेरिकल देखते हैं तो हमारा नुमेरिकल जो है एक वास्प और सोसर्ड रेफ्रिजरेशन निकाय का मतलब एक आपका वेपर एब्जार्बशन रेफ्रिजरेशन सि अक्मार फाम तापन का मतलब किया होता है जहां पर हम का फिट कर रहें यानि यहांद राशनी के जा रहा है वहां का temperature minus five degree centigrade यानि जिस दिखाँ पर रेफिजरेस्ट्रम प्रोडूस क्या जा रहा है उस हाल का temperature minus five degree centigrade है तो हमें अधिक्तम COP की value find कर दी है यानि अधिक्तम coefficient of performance maximum coefficient of performance की value find कर दी है तो हमें पता है हमें पता है maximum COP का फर्मुला होता है t e upon t c minus t पहले ब्रेकट केंदा दूसरे में टीजी माइनस टीजी अपान टीजी तो यहां पर टीजी जो है वह जहां पर रेफरिजरेशन को हीट किया जाना वह तो टमप्रेशर है तो टीजी हंडेट इसको केल्मिन में करेंगे 100 प्लस 273 यानि 373 कल्विन हो जाएगा दूसरा कंडेंसर का टमप्रेशर 20 डिजी है इसको भी कल्मिन में करेंगे तो 20 प्लस 273 यह आपका 293 कल्विन हो जाएगा और जहां पर कूलिंग इसे जनरेक किया जा रहा है उसका टमप्रेशर माइनस 5 डिजी सेंटिकेट है तो यह माइनस 5 प्लस 273 यह खिरना आ जाएगा 268 कल्विन आ जाएगा अब इन सारी बैलूज को इस COP के फार्मलें पुट करेंगे COP मैक्स इसकल्टू TE मतलब 268 अपान TC 293 माइनस 268 और सेकेंड बरेकर में TG जनरेटर का टमप्रेचर 373 माइनस TC 293 अपान TG 373 तो जो हम इस पूरे को सिंप्लिफाई करेंगे तो यहां पे जो COP की वैलू आती है 2.3 आती है तो इस तरहिके से आपका डारेक्ट फार्मलें पर बेस्ट जो नुमेरिकल हैं मतलब इसमें आपको जनरेटर का टमप्रेचर दिया होगा कंडेंसर का टमप्रेचर दिया होगा और जहां पर फूली इखर जलेट करना होगा वहां का टमप्रेचर दिया होगा तीनो टमप्रेचर को सिर्फ और सिर्फ केलविन में कनवर्ट करके फारवलेंपूट करके आपको सॉल्व करना है तो इस टाइप के नुमेरिकल की आप लोग प्रेटिस कर लीजिएगा आज के लिए इतना ही नेक्स टांप के गलटा पे कराएंगे थेंक